हलो दोस्तो, डबलो स्क्रिप्टे की यूट्यूब चैनल में आपना स्वागत है अड़ो फोटोशव की सीरीज में यह हमारा पाचवा वीडियो होने जा रहा है जिसमें हम बात करेंगे मार्क्यू टूल के बारे में इससे पहले हम बात करेंगे मार्क्यू टूल के बारे में अब भी हमारे पास यहाँ पर एक वर्क स्पेस में 500 x 500 की PSD ओपन है जिसमें हम अगर बात करें मार्क्यू टूल के बारे में तो वो move tool के just नीचे यानि आप ये tool menu देख रहे हैं उसमें second position पे हमारा marky tool available है अब इसके अंदर अगर हम बात करें right click करें तो इसके अंदर हमारे पास 4 option आ रहे हैं जैसे कि rectangle marky tool, elliptical marky tool, single row marky tool और single column marky tool अगर shortcut की हम बात करें तो shortcut है इसका M, M for monkey and right click करें तो अगर आप दे देखें तो 4 option है लेकिन अगर shift के साथ M अगर press करते है तो सरफ 2 ही होंगे इसमें या तो eclipse select होगा या फिर rectangle select होगा तो elliptical और rectangle में आप choose कर सकते हैं overall अगर भात करें इस पूरे वीडियो में हम जो हमारे 3 basic concept है जिसमें हम पूरी series dependent कर रहे है creativity, alignment और color combination उसमें आता है alignment तो marky tool, more tool ऐसे tool है जो alignment को लेके बहुत ज्यादा यूज आने वाले है इस video में marky tool इसलिए हम यूज कर रहे हैं ताकि हम ruler के बारे में भी अच्छे से जान जाए background color अगर हमें change करना है तो हम उसके बारे में बैच्छे जानता है और थोड़ा बहुत हमें ये भी idea लग जाए कि area क से select किया जाता है तो alignment पर एक तरह से कहें कि ये वीडियो बहुत ज्यादा conceptual है तो मार्की टूल में अगर आपने जिससे देखा या आप राइटिंग मार्की तूल यहां पर देख चुके और एक्टिव है तो अगर मैं area select करना चाहता हूं सपोस करिए मैंने ये area select किया इतन कि width कितनी है और height कितनी है obviously बात है अगर same width और same height अगर आप करते हैं तो वो हमारा square area selected होगा तो overall अगर मैं बात करूँ तो mark you tool जो है वो मेरा area selection के काम आता है fine अगर मुझे यह पूरी PhD का area select करना है तो मैं करूँगा control A तो overall area select हो जाएगा अगर मुझे इस area को diselect करना है या तो मैं प्रेस करूँगा control D okay overall PhD को select करने के लिए control A और अगर उस area को यानि selected area को diselect करना है तो control D D for dog okay तो control D में प्रेस करूँगा dis select करने के लिए okay fine तो यह मैंने यहाँ पे overall area select कर दिया अब area select करने के बाद मैं चाहता हूँ कि इसका जो मैं color जो है पूरी PhD का वो मैं change करूँगा ध्यान रखिए हम यहाँ पे color combinations जो color change करने की बात करेंगे कि कैसे आप एक background PhD का color change कर सकते तो इसकी बात करेंगे हम यहाँ पर rulers की भी बात करेंगे और हम यहाँ पर area selection की बात करेंगे तो total तीन conceptual है इसके अंदर तो थोड़ा ध्यान से देखेगा तो control A मैंने यहाँ पर किया और control A करने के बाद यहाँ पर अगर आप यह दो color देख रहे हैं यह दो option है यहाँ पर म आप जा सकते हैं top to bottom में भी आप जा सकते हैं यहां से आप color change कर सकते हैं यह सारे color mode इसके बारे में हमने पहले भी काता है कि separate video हम बात करेंगे क्योंकि यह detailing थोड़ा जाना चाहेंगे क्योंकि कई जगा printing के case में website के case में application के case में या अलग-अलग तरह की design साते हैं उनके case मे अगर हम बात करें तो color combination हर जगा थोड़ा अलग रहता है तो उसके बारे में detail में बात करेंगे तो मैं यहां पे अभी pink color select करता हूं यहां से और नीचे जो white का था उस पे भी अभी मैं click कर रहा हूं और उस पे मैंने blue color ले लिया या फिर यह color ले लिया और मैंने ok कर दिया ह यहां पर दो color अभी लिया है एक pink लिया और एक थोड़ा blue shade में लिया है मैं चाहता हूं कि अगर जैसे अब मैं cursor लेके जाता हूं तो इसके उपर जैसे लेके जाओंगा pink के उपर ठीक है तो यहां पर set forward color लिखावाएगा bubble और यहां पर set backward color लिखावाएगा background color set foreground color और यहा यह selected होना जरूरी है उके color change करना है तो मैंने क्या प्रेस किया control shift और backspace तीनों साथ में press कर रहा हूं control shift backspace यह मैंने जैसे प्रेस किया तो मेरा यह set background color select हुआ control shift और backspace अब मैं select करना जा रहा हूं alt shift और backspace तो मेरा यह foreground color change वहाई यानिकि अगर यह ऊपर वाला color अगर आपको set करना है तो इसका shortcut है जिस area के लिए आपको set करना है वो area अपने select कर दिया अब वो आप अलग-अलग tool से भी कर सकते हैं जिसे कल को lasso tool और भी कही सारे हम color tool की बात जो area selection के tool की बात करेंगे किसी भी से भी अगर आप area select करते हैं तो अगर आपको front वाला color चाहिए तो shift alt backspace त और अगर आपको background वाला color set करना है तो आपको control shift backspace आपको press करना है लेकिन area selected होना जो area selected होगा सरफ उसी में यह applicable होगा fine तो अभी मैंने यहां पर control A से मैंने पूरी PhD सलेक ही मैं चाहता तो mark you tool की help से मैं diselect कर देता हूँ यह area मैं पूरा select कर सकता था ओके तो overall मगर मुझे पूरा area select करना है तो चाहिए मैं mark you tool use करूँ चाहिए मैं control A करूँ एक ही बात है तो mark you tool basically area selection के काम आता है और अगर यही मुझे area elliptical चाहिए होता तो मैंने इससे interchange किया shift M से या फिर right click करके मैंने change किया तो मैं यहां पर elliptical area भी ले सकता हूँ अगर मुझे exact square चाहिए जैसे कि अगर मैं बात करूँ यह मुझे exact square चाहिए तो मैं shift प्रेस करूँगा जैसा कि हमने शेप टूल में किया था तो यह मेरा exactly square circle बन जाएगा तो मैंने area select किया और मैं अब यहां पर इस में बैग्राउंड कलर डाल रहा हूँ तो आप देखेंगे कि यहां पर पिंक shade अल्रेडी बैग्राउंड में आ रख है उसके ऊपर मैंने यहां पर blue shade में color ले लिया तो मेरे पास एक तरसे यह color mode आ गया यह एक तरसे आप ऐसे कह सकते है कि अगर मैं blue sky का color ले लेता हूं suppose करिए यह मैंने blue sky का color लिया पूरा area select किया तो यह मैंने blue sky का color ले लिया तोड़ा से light करेंगे इसके यह light किया और यह blue type मैंने ले लिया और मैंने इस color को yellow ले लिया जनरल example के तौर फे ताकि मैं sun दिखा सकता हूं तो मैंने elliptical already select कर रखा है shift के साथ मैं यहां पर यह बनाऊंगा और मैंने यहां पर sun बना दिया फिर आप उसके नीची यहां पर grass डालना चाहिए या कुछ और करना चाहिए वह आपको वैसा banner बन जाएगा बट overall conceptual part क्या है कि अगर आपको rectangle area select करना है तो भी आप market tool यूज कर सकते हैं आपको elliptical या circle select करना है तो भी आप market tool यूज कर सकते हैं और मैं कहीं पर भी क्लिक कर रहें यहां पर मैंने क्लिक किया ध्यान रखिए single row market tool यानि आप horizontal line की बात कर रहें तो यह horizontal line वन पिक्सल की यहां पर select हो गई अगर मैं इसका color change कर देता हूं महां लेजे मैंने shift control backspace दबाया यह मैंने आप सलेक कर दिया तो अभी आपको visible नहीं होगा लेगे मैंने control डीक जैसे किया है तो यह आप देखेंगे एक पिक्सल की horizontal line मेरी change होगी और यहीं अगर आप single column यानि क्या वर्टिकल इस बार बात करेंगे तो यह मेरी एक पिक्सल की line select होगी यानि पूरी PSD का जो single pixel जहां पे भी मुझे area select करना है whatever the place वहाँ पे मैंने click किया वहाँ से लेके top से लेके bottom तक वो एक पिक्सल का area automatically select हो जाएगा और यहीं row की बात करूँगा यानि कि single row marky tool की बात करूँगा तो एक पिक्सल का यानि जहां पे मैं प्रेस करूँगा वहाँ से ये एक पिक्सल का area select कर देगा यानि left to right से select कर देगा और column में top to bottom select कर देगा तो वो मैं अपने according change कर सकता हूँ तो यह आपने देखा कि मैं चारों को किस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ तो अभी marky tool क्या काम आता है वह में समझ में आ गया color background का या foreground का कैसे हम change कर सकते वह में shortcut के तोर पर पता चले गया कि हम किस तरीके से यूज़ कर सकते वह मैं समझ में आ गया अब हम बात करेंगे ruler पर उससे पहले मैं चाहूंगा कि यह जो color है वह एक बार मैं इसको white कर दो पूरा control A करके यह मैंने white कर दिया ताकि मैं जो ruler का आपको explain करना चाह रहा हूं कि किस तरीके से ruler हमाले बहुत helpful साबित होगा alignment को तो पर वह भी हम बात करने तो ruler अभी आपके सामने नहीं मलग इस work आपके कंट्रोल आर कंट्रोल आर आर फॉर रैट तो यहां पर आप देखेंगे के left-hand side में मेरे पास ruler आ गया और top में एक और ruler आ गया तो अब measurement के लिए कही बार हमें measurement लेना होता है तो ruler हमाल लिए बहुत important प्ले रोल करता है तो माल लीजिए मुझे ruler active करना है एक और होता है लेकिन मुझे जो measurement है इंचेस में नहीं चाहिए मुझे वो pixel में चाहिए या कोई और other measurement के तौर पे चाहिए जिस सैंटीमेटर मिलीमेटर पॉइंट पिकास परसंडेज जिसमें चाहिए मैं ले सकता हूं बट 99% हम ज्यादा था pixel यूज करते तो हम pixel में करेंगे तो राइट मोस कॉर्णर है तो यहां से आप कंपेर करें तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाइट में भी 500 पिक्सल की है अगर इसको राइट क्लिक करके इंचेस सैट कर देते हैं तो यह इंचेस में इसका बता देता है कि कितना विद्ध है और कितना हाइट है तो यह तो पर्टिकुलर एरिया चाहिए सपोस करो मुझे जीरो पिक्सल से हंडेट पिक्सल तक एक यहां पर लाइन चाहिए जो मेरा पी एसदी का हिसा नहीं होगी मतलब मेरे जो इसका आउट्पूट आएगा बैनर का या डिजाइन का वह हिसा नहीं होगा वह सेव करते समय हट जा तो मैं लेफ्स से यहां पर माउस का लेफ्ट क्लिक प्रेस करूंगा और उसको क्लिक करते वें यहां पर लेके आऊंगा ठीक है यहां लाने बाद आप नोट करिए कि एक देखिए लाइन आ गई जिसको हम गाइडलाइन भी कहते हैं कुछ लोग इसको ग्रीड लाइन भी तो यहां पर अगर आप देखें तो इसकी एक से कितनी डिस्पेंस है यह बबल में ब्लैक के बबल में दिखाई दे रही है और उपर अगर आप बात करें तो उपर से भी आप मेजर्मिंट ले सकते हैं कि 100 पिक्सल तक लेना है या फिर 150 तक लेना है कहां तक मुझे एरिया सब्सक्राइब तो मैंने माल लिया कि मुझे 100 तक चाहिए तो मैंने इसको 100 तक यह सैट कर दिया और यह लाइन छोड़ी तो इक ब्लू कलर की लाइन आ गई है यह ध्यान रखिए ना तो इस पिएस दी का पर्मानेंट हिस्सा बनेगा और ना ही प्रिंटिंग के टाम होगा यह बस एक तरह से हमाली मेजरमेंट या फिर प्रॉपरली एरिया सेलेक्शन के ताइम में काम आता है तो इतना इन अफ एगा ओके अब यह मैंने हजार सॉरी 100 पिक्सल का यहां से एरिया ले लिया मतल़ा अब मुझे पता है कि इधर का इसा 100 पिक्सल का है और बचावा जो एरिया है वह 400 पिक्सल का है ठीक अगर मुझे यही बैजरमेंट चाहिए तो मैं टॉप से लिख्या हूंगा और यहां पर मैं यह उपर का इसा 100 पिक्सल का है और इसके नीचे के इसा 400 पिक्सल का है तो यहां पर मेरे पास एक तरह से यह पीएच्ट को मैंने डिवाइड कर दिया कैस के ह griyo मैं एक हिसो ऐए एक हिसा ही ए sheriff ओर चोथा हिसा ही तो एक तरह से मैंने इसी सी इस्ट को चार इसुन में डिवाइड कर दिया ताकि मैं set अभग्रह देना चाहूं तो दे transaction से मுझे इस हिस्से में यानि कि ये वाला जो हिस्सा है इसमें मुझे क्या करना है यलो । मैंने shift all backspace प्रेस किया लेकिन ये जो हिस्सा है मेरा यहां से इसको मुझे pink shade देना है तो मैंनेope तो मैंने डाल इडा बैग्राउंड कльर को मैंने वो किया और चीक इस हिस्से में मैंने क्या किया कंट्रोल जिफ्ट एक अब भी हम क्या देख रहे हैं कि मेरे पास यह एक चार इस्व में एक तरा से डिवाइड जिसमें दो कलर कॉमिनेशन मैंने अब कई बार जिसे मैंने मैजरमेड लेलियाँ अब मुझे इन लाइ hide कर सकते हो और ctrl h से ही आप यह दुबारा शो भी कर सकते हो fine तो पहले हमने जाना मार्की टूल क्या काम आता है फिर हमने जाना कि background colors यह जो दो color आपके पास available है set background set forward color है इनको आप shortcut की help से यहां पर कैसे select कर सकते हो उसके बाद हमने जाना roller टूल क्या है और उसको कैसे appear और disappear करना है फिर हमने इन guideline की help से area select किया ताकि हमें idea लगेगा कि particular कितने area मुझे वह box या area select करना है तो overall चार चीज़ों पर अभी हमने बात की और इन guideline को hide और night कैसे कर सकती है हमने बात की तो अब यह मेरे पास एक output बना आ जाए ठीक एक और example लेता हो ताकि थोड़ा detailing में आपको समझ में आ जाए मैं control n कर रहा हूं मैं 500 बाइ 500 पिक्सल की एक अलग पिएसडी ले रहा हूं अब मैं कर रहा हूं control ए यह यानि overall एरिया select कर रहा है जितना अभी तक हमने देख पड़ा अभी तक या जो भी इस वीडियो में discuss किया उसका पूरा सार अभी इस एक्जांपल में आ रहा है तो कंट्रोल ए किया मैंने पूरे पिएसडी को सलेक्ट किया control shift backspace से मैंने background color set किया है अब मैं चाहता हूं कि मुझे 400 by 400 में yellow color set कर दूँ पर अगर मैं 400 by 400 में color set करता हूं जैसे यह black bubble की तरह से तो जा रहा है लेकिन मैं exactly center में 400 by 400 का कैसे करूं या कई बार आपन नोट करते हैं कि 400 एक pixel का उपर नीचे प्रॉपर सेट नहीं होता है काफी complicated होता है यानि कि exactly set करना कहीं बार difficult हो जाता है या फिर माउस पर हाथ नहीं बैठा होता है कोई भी reason कह सकते हैं तो हम ruler की help से जैसे मैंने यहां से लेकिए यहां तक यह 400 मुझे चाहिए तो बैसली टॉप से 50 और bottom से 50 यह मैंने set किया ऐसे left से 50 रूलर यह मैंने set किया ruler lines को और ऐसी मैंने right से 50 ओके तो यह आप देख रहे हैं कि यह अंदर का जो हिस्सा है यह मैंने marky tool से जो दुबारा यहां तक आगे अगर मुझे इसको change करना है तो move tool select करेंगे जिस line को interchange करना है उसको जाएंगे देखी यह cursor change होना कर से ठीक है इसको वापस से मैं यह हैं यहां पर से 50 पर मेरा set हो गया और में marky tool के यह से मैंने box बना दिया 400 by 400 का और इस पर मैंने color जो change करना है मैंने yellow कर दिया तो overall phd में मैंने blue color दिया था और अंदर 400 by 400 में मैंने yellow color दिया अब मैं चाहतो 300 by 300 में वापस blue color दे दूँ तो diselect करूंगा मैं और भी extra line ला सकता हूं अब इस बार मैंने 100 लिया मैं थोड़ा randomly ही इसको ले रहा हूं एक दो pixel का मैं ignore कर रहा हूं ताकि unnecessary वीडियो बड़ी ना हो जाए conceptual part समय जाए आप देखेंगे मैंने यहां से यह again select कर दिया अब यह जो हिस्सा है यह अंदर वाला हिस्सा यह वाला हिस्सा है 300 by 300 पिक्सल का और इसका मैंने color कर दिया blue डिसलेक किया अगें और आगे बढ़ते है 200 by 200 का लेना है तो मैंने अगें यह ruler set किये कि मैं यहां फिर ruler set करूँगा यह सब एक्जामपल समझाने के लिए या फिर आपको यह बताने के लिए कि किस हद तक हम rulers को यूटिलाइज करते हैं इसलिए हम इतने अंदर तक जा रहे है डीपली जा रहे हैं अब 100 by 100 में यह ले ले लेते हैं कि कि बस रूलर को अच्छे से यूज करने के लिए हमने यह एक्जामपल लिए बाकी जन्रली दॉर पेस के जुरूप नहीं पड़ते हैं अब मैं जेंज हो गया जुब गया कि अब मैं बहुत मैंने स्कट बना लिए अब मैं चाहतक एक सरकल बनाओ तो सरकल के लिए आप इलियुश कर सकते हैं और इसको प्रॉपर्ली सैट और आप डेखने जनरलिए ऐगर आप बनाते तो आपको काफी बंड़ी हो जाती है लेकिन अब अगर इसके साह जाते हैं न है इसको आ रहाम से सरकल को अपन गया और इसको मैं बलू कलर देता हूँ तो अब यह जो लाइन्स देख रहे हैं, रूलर लाइन्स आप देख रहे हैं, यह एक तरह से यह निशो करी PhD हमारी कैसे बने, मैंने किया Ctrl H, अब देखे यह मेरा आउट्पुट रहेगा, या फिर यह कहे कि जब मैं PhD को सेव करूँगा, प्रिंट करूँगा या इसी कई, ब किया कही बार, यह जब आपने अननेसरी तरीके से लगा दि तो ओसे से आप इसको set भी कर सकते हैं, और अगर आपको यह बहर परनेटि हटानी है, तो अगर आप मू तूल के हल से इनको इस तरीके से हटा सकते हैं, और छोड़ दूगा है तरीके से आप देख रहे हैं यह देखिए यह रूलर जो लाइन्स है वो परमानेट यहां से हट जाएंगी और ठीक वर्टिकल लाइन भी मैं इसी तरीके से हटा सकता हूँ कि मैंने अटा दी कि वाइन ध्यान रहे है शेप का कलर इस तरीके से चेंज हो Gabe यहां पर कोई कलर ऐसे चेंज है दरवाइस कलर तरीके से यहां बाड़ेगा यहां पर यहां पर यहां लेर जिसको हमने इस तरीके से यूज किया अब कई बार क्या होता है कि हमें सरफ एरिया सेलेक्ट नहीं कोना होता है सिर्फ उसका मेसरमेंट दिखना उता है तो मैंने जैसे यह लिया और यह मैंने मेसर में लिया रेंडम लिमालो तो यहाँ पर देख रहे हेंगे पोर अभी имें जितना सेलेक्ट इस ब्लेक बबल में चार सो एक टिक्सल विद्द दिखा दिखा रहा है और गल्ती से मैं नहीं ब continues click मैंने चोड़ दिया तो अब मुझे यह जानना है कि जितना area selected है उसका area मतलब कितना है यानि selected area की width और height कितनी अगर मुझे जानना है तो उसका shortcut है F8 F8 मैंने प्रेस किया F8 में अगर आप note करेंगे यह देखें यह आप फे आपको W और H दिख रहा है इसकी कितनी height है उसके अलावा यह जो cursor जा रहा है अगर आप नोट करें करसर जैसी जाएगा यह आरजी बी CMY के और XY यहाँ पर changes होंगा अगर मैं cursor लेके जा रहा हूं तो यहाँ पर अगर जहां मेरा cursor अभी currently present है वहाँ पर आरजी बी color code क्या रखा हूँ है उसका CMY के color code क्या रखा हूँ है और उसकी x direction से यानि left hand side से कितना gap है और y direction नहीं टॉप से लेके कितना gap है वह भी यहाँ पर आ गया तो overall area select के अलावा मुझे f8 से यह भी पता चलेगा कि वह pointer जहाँ पर मेरा अभी active है वहाँ पर इस PhD के according उसका color code और उसकी positioning क्या रखी हूँ है तो वह भी हम जान सकते है तो overall mark you tool then color changes यानि background and foreground color then ruler इन सब को हमने देखा कि कि किस तरीके से हम utilize कर सकते हैं ओके बट यह दो कर जो है पनलों सिंगल रोक मार्की और सिंगल कॉलम यह थोड़ा सा different है कि सरफ वन पिक्सल एरिया सेलेक्शन के काम आता है बहुत कम केस में यह काम आता है बट खिर भी अगर utilize करना है तो हम कर सकते हैं तो मार्की टूल में इतना ही rectangle मार्की टूल elliptical मार्की टूल, single row मार्की टूल और single column मार्की टूल यह हमने चार option देख लिए, ruler भी देख लिया, foreground और background color भी हमने देख लिया और उनके shortcuts की भी हमने बात कर लिया, साथ में यह भी बात कर लिया कि area selection के लिए कैसे हम उसकी information देख सकते हैं, effort की हल्प से, तो यह overall और इस video म हमने discuss किया, आपको सब चीज clear होगी होगी, लेकिन फिर भी अगर कोई भी doubt है, या कोई भी confusion है, या कोई भी discussion point है आपके mind में, तो आप नीचे comment section में comment कर सकते हैं, हम उसके reply जरूर करेंगे, अगर video पसंद है तो like करना मत बूलिएगा, YouTube चैनल को subscribe करना मत बूलिएगा, और आने वाले वीडियो की notification लेने के लिए आपको subscribe के साथ bell button कर दबाना भी मत बूलिएगा, thank you so much, keep enjoying